दोस्तों सिंदगी में उठाया गया एक गलत कदम इंसान को कहां से कहां ले जा सकता है इसका एसाथ उसको तब होता है जब वो उसको अपनी मजबूरी मानकर अपना लेता है कभी कभी हमें जो दिखाई देता है वो असल में होता नहीं है इंसान की मजबूरी और लोगों के कहें शब्दों की वजा से वे अपने आपको उस जगा लेकर चला जाता है जहां से वो वापस तो आ जाता है लेकिन उसकी परचाई उसका पीठा नहीं छोड़ती आज हम आपको बताने वाले हैं ऐसे ही पॉन स्टार के बारे में जिसने कुछ करने की चहां में अपने आपको उस दल्दल में धगेल दिया जहां से वापस आना आसान नहीं दोस्तों हम बात कर रहे हैं पॉन इंडिस्ट्री की सबसे पॉपुलर स्टार मिया खलीपा की मिया खलीपा का जन 10 जनवरी 1993 को बेरूत में हुआ था और वहें जनवरी 2001 में अपने परिवार के साथ अमेरिका चली गई अमेरिका के स्कूल में उनको सब काली और मोटी लड़की कहकर चिड़ाते थे जिससे वो बहुत तंग आ चुकी थी और उन्होंने ठान लिया था कि उन्हें कुछ करके दिखाना है खलीपा ने ऑक्टूबर 2014 में कौन इंडस्टी में कदम रखा लेकिन वो यहां कैसे आई दरसल वो हमेशा से ये चाहती थी कि वो कुछ करके दिखाए इसलिए वो स्कूल के हर प्रोग्राम में हिस्सा लेती थी एक बार एक प्रोग्राम के खत्व होने के बाद एक लड़का उसके पास आया और अपना कार्ट देकर चला गया खलीफा ने जब फौन करके उससे पूछा तो उसने कहा कि तुम बहुत अच्छी हो अगर तुम चाहो तो तुम्हें पौन फिल्म दिला सकता हूँ इस पर मिया खलीफा ने उसको धमका कर फौन काट दिया लेकिन अगले दिन खलीफा ने खुद फौन किया और उसको बिलने के लिए बोला मिया खलीफा से उसने कहा कि तुम बहुत मोटी हो अगर तुम अपना वजन कम कर लो तो तुमें बहुत सारी फिल्में मिल सकती है खलीफा ने बिना कुछ सोचे समझे उसको हा कर दिया और इसके बाद वो पौन इंडस्टी में आ गई लेकिन वो 2015 में जब सुर्कियों में आई जब उन्होंने एक पौन फिल्म में हिजाब पहना हुआ था जिस पर उसके अपने देश लेबनान में बहुत जादा हंगामा हुआ और उन्हें जान से मारने की धंगी भी दी गई इस फिल्म के बाद उनके माता पिता ने उनका साथ छोड़ दिया इस वीडियो को पौन साइट पर सबसे ज़्यादा बार खोजा गया और मिया खलीफा पॉन साइट पर सबसे ज़्यादा खोजी जाने वाली पॉन स्टार बन गई 2015 से लेकर अब तक वो पॉन साइट पर नमबर वन पर काविज है तो दोस्तों ये थी पॉन स्टार मिया खलीफा की वो कहानी जिसमें उन्होंने अपने आप को फैमस करने के लिए वो रास्ता अपनाया जहां से वो अगर चाहे भी तो वापस नहीं आ सकती दोस्तों क्या आप भी विया खलीफा को पसंद करते हैं अगर हाँ तो वीडियो को लाइक जरूर करते हैं